हरी सब्जियों को लंबे समय तक कैसे रखा जाए, तो ये बहुत बड़ी जो है दिक्कत होती है कि अक्सर होता है कि ढेर सारी सब्जियाँ एक साथ हम ले तो लेते हैं, लेकिन फिर उसे जो है लंबे समय तक हमें फ्रेश कैसे रखना है ये समझ में नहीं आता है। तो इसीलिए जो है आज हम आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रहे हैं। तो आपको इस जो है हर स्टेप को फॉलो करना है तो आपकी सब्जियाँ लंबे समय तक फ्रेश ताज़ी बनी रहेंगी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, नींबू। नींबू भी अक्सर होता है कि ढेर सारे आ जाते हैं, फिर वो सूखने लगते हैं, सड़ने लगते हैं, तो समझ में नहीं आता है इसका हम क्या करें, कैसे रखें। तो इसके लिए हमें नींबुओं को पहले अच्छे से धुल लेना है और उसको एकदम अच्छे से पोंछ लेना है, किसी कॉटन के कपड़े में एकदम अच्छे से उसे सुखा लेना है। और उसके बाद एक लेना है डिब्बा, आपको प्लास्टिक का कंटेनर ले लें और उसमें जो है एक जो है आप उसमें कागज़ लगा दें और उसमें सारे नींबुओं को रख दें और आप उसमें देख लें कि कोई किसी में अगर कोई दाग वगैरह लगा है तो आप उसे निकाल दें, उसे अलग रख दें या पहले ही उसे यूज़ कर लें। और इस तरह से जिस तरह हम रख रहे हैं आप इस तरह से फिर रख दीजिए और इसे आप रख दें फ्रिज में, तो ये बहुत ही आराम से 15 से 20 दिन, 25 दिन ये बहुत ही आराम से चल जाएंगे। और इसके बाद फिर देखिए हमने यहाँ पे हरी मटर को लिया है। हरी मटर को हम अच्छे से धुल लेंगे और इसका सारा पानी हम निकाल लेंगे और इसे फिर हम रख देंगे अच्छे से साइड में कि सारा पानी निकल जाए, या फिर आप कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लें या तौलिया ले लें, उससे आप इसका सारा पानी सुखा लेना है। इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, एकदम अच्छे से इसे सुखा लेना है। और इसके बाद जो है आप क्या करें कि आपको लेना है जो है, अब आप देख सकते हैं अब जो है हरी मटर बिल्कुल से सूख चुकी है। आप इस तरह की एक पॉलीथीन ले लें और अगर आपके पास जिप लॉक बैग है वो ले लें, नहीं तो इस तरह की जो है पॉलीथीन जो है हर घर में ही होती है। तो इसे लेना है आपको। इसके बाद इसे जो है सेलो टेप से आप इसे चिपका दीजिए, इसे कवर कर दें। तो और ये देखिए इस तरह से हमने सबको रख लिया है बना करके और आप इसे आराम से महीने भर बहुत ही आराम से यूज़ कर सकते हैं। फिर होती है धनिया की पत्ती, जो कि रोज़ डेली के जो है खाने में इसका यूज़ होता है और ये बहुत ही जल्दी से ख़राब होने लगती हैं। तो हमें क्या करना है, धनिया की पत्ती को जो है इसके ऊपर की साइड को हमें जो जड़ होती है उसकी निकाल देना है और इसमें हमें देख लेना अच्छे से कि इसमें कोई सड़ी गली पत्ती हो या पीली पत्ती हो तो उसे हम हटा देंगे। और फिर आपको लेना है एक कॉटन का कपड़ा और उसके बाद इसमें इस तरह से अच्छे से लपेट दीजिए। आप इसके बाद इसमें आपको किसी डिब्बे में रख दें या पॉलीथीन में ही रख दें तो बहुत ही आराम से ये जो है लंबे समय तक रह सकती है, बिल्कुल भी सड़ेगी नहीं। पत्तियां इसकी जो है पीली पड़ जाएंगी लेकिन ये सड़ेंगी बिल्कुल भी नहीं, एकदम फ्रेश बनी रहती हैं। फिर और हरी सब्जियों में मेथी हो गया, सोया हो गया, पालक हो गया, इन सबको भी हमें ऐसे ही करना है। आप पहले अच्छे से धुल लीजिए इन सब सारे पत्तियों को, साग को, और फिर हम इसे रख देंगे, इसका पूरा पानी अच्छे से निकल जाए, बिल्कुल से पानी इसका सूख जाना चाहिए, पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अगर आपको लगता है कि इसमें हल्का फुल्का पानी रह गया है तो आप कपड़े से उसे सुखा लें और उसके बाद आप जो है एक पेपर में अच्छे से लपेट करके आप पॉलीथीन में या डब्बे में रख सकते हैं। तो इस तरह से जो है हरी सब्जियां लंबे समय तक ये फ्रेश बनी रहेंगी। आ, एक हफ्ते तो एकदम आराम से ये चल जाती हैं, बहुत ही अच्छे से ये हफ्ते भर और दस दिन बहुत ही आराम से ये निकल जाती है। वैसे तो हरी सब्जियों को अगर रख दिया जाए दो ही दिन में वो जो है सड़ने लगती हैं, ख़राब होने लगती हैं, लेकिन अगर इस तरह से आप रखते हैं तो हफ्ता दस दिन आराम से चल जाएंगी आपके जो है सारी सब्जियां। यहाँ पे देखिए हमने सोया की पत्ती ली है और इसे भी हमें जो है अच्छे से इसके में जितनी भी ख़राब पत्तियाँ होती हैं इसे निकाल लेना है और फिर हम इस अच्छे से आपको धुल लेना है। धुलने से जो है इसमें जितनी भी सारी मट्टी होंगी सब निकल जाएंगी और बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो जाएगा। और फिर इसे भी आप क्या करें, आप कॉटन कपड़ा ले लें या फिर आप पेपर ले लें, उसमें लपेट करके रखिए। तो ये जो है ये सब काफ़ी लंबे समय तक चल जाती हैं, ख़राब नहीं होती, पीली नहीं होती हैं। तो इस तरह से रखने से हमारी सब्जियां सेफ रहती हैं, आराम से हम इसका यूज़ जो है लंबे समय तक कर सकते हैं। तो ये छोटे-छोटे जो है स्टेप होते हैं जो हमारे जो है डेली के काम में बहुत ही जो है यूज़फुल होते हैं इन सब चीज़ों से। और इस तरह से रखे रहने से जो है हमारा काफ़ी समय भी बच जाता है, फटाफट से हमारा खाना भी तैयार होता है, धुला धुलाया एकदम साफ़ सुथरा रखा रहता है। तो यहाँ पे फिर हम ले ले रहे हैं पालक, इसकी गड्डी को हम खोल लेंगे और इसे अच्छे से देख लेंगे, इसमें जो ख़राब पत्तियाँ होंगी उसे हम निकाल देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमें अच्छे से देख लेना है और इसके ऊपर साइड को फिर हम काट देंगे, ये जड़ वाला हिस्सा जो है हम इसका काट देंगे। और इसमें भी देख सकते हैं आप, इसमें कुछ-कुछ पत्तियां रह गई हैं तो आप उसे जो है उसे भी आप निकाल सकते हैं। ये देखिए इस तरह से निकाल लेंगे तो बहुत ही अच्छे से सारी पत्तियां आपकी निकल जाएंगी। ये देखिए, ये नहीं तो वेस्ट हो जाता है, आप चाहें तो इस तरह से भी निकाल सकते हैं। ये देखिए, और ये पत्तियां अब हमारा जो है ये पालक की पत्तियां रेडी हो चुकी हैं। तो जो है अब रमज़ान आने वाला है तो पकौड़ी हो गई, सब्ज़ी हो गई और हर चीज़ में ही हमें जो है इन सब चीज़ों का काम लगता है। तो इस तरह से रख देने से जो है हमारा जो है समय भी बच जाएगा और हमारी सब्जियां भी ताज़ी बनी रहेंगी। तो ये देखिए इस तरह से बहुत ही आराम से जो है हम इन सब चीज़ों को काफ़ी लंबे समय तक हम इसे रख सकते हैं। ये देखिए, और फिर आप जो है हरी मटर को जिपलॉक बैग में भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी मटर है और इसे हमने अच्छे से धुल करके इसका सारा पानी सुखा लिया है।
और इसे अब हम रख देंगे इस तरह से जिप लॉक बैग में। तो आप हरी मटर को जो है महीने दो महीने बहुत ही आराम से जो है इसका यूज़ कर सकते हैं। आप इसे रख दीजिए फ्रीज़र में और जब भी आपको यूज़ करना हो तो आप उसमें से निकालिए और अपने ज़रूरत के हिसाब से लीजिए। और अब तो समय भी इसका हरी मटर का जाने वाला ही है, तो आप लोग भी ढेर सारा मटर ले आइए ख़रीद के और इस तरह से आप फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। और नेक्स्ट फिर हमने लिया है गोभी। तो यहाँ गोभी को हमने जो है फूल गोभी को पहले हमने इस तरह से पीस पीस में कट कर लिया है। तो आपको जितना छोटा बड़ा आप जिस हिसाब से गोभी को यूज़ करते हैं उस हिसाब से आप पहले उसे काट लीजिए। और इसके बाद हमने इसे फिर पहले पहले भी हमने इसे काटने से पहले एक बार अच्छे से धुल लिया था। फिर यहाँ पे हमने देखिए पानी लिया, इसमें हम नम, नमक डालेंगे और फिर डालेंगे इसमें हम दो ढक्कन विनेगर। तो इससे क्या होगा, इसमें हम गोभी को धुलेंगे, उसका जो है कलर भी लंबे समय तक रहेगा और ताज़ी भी हमारी सब्जियाँ एकदम से फ्रेश ताज़ी बनी रहेंगी। तो इसके पानी में हम विनेगर और नमक वाले पानी में हम इसे छोड़ देंगे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। और इसे हम ये देखिए इस तरह से अच्छे से धुल देना है आपको। अगर आपकी गोभी ज़्यादा गंदी है तो इस तरह से अच्छे से धुल लें और इसे छोड़ दीजिए आप पंद्रह मिनट के लिए। और फिर पंद्रह मिनट के बाद हम इसे जो है पानी से निकाल लेंगे। पानी से निकालने के बाद हम इसे रख देंगे कि इसका पानी बिल्कुल अच्छे से निकल जाए, बिल्कुल पानी इसका सूख जाना चाहिए, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। और इसके बाद फिर अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एकदम अच्छे से इसका पानी निकल चुका है। और फिर हम इसे भी जिप लॉक बैग में रख करके हम इसे कवर कर देंगे। तो इस तरह से आप जो है गोभी को स्टोर कर सकते हैं। आप इसे पंद्रह दिन बीस दिन आराम से इसे रख दीजिए। अगर आपके यहाँ लाइट बराबर रहती है तो ये लंबे समय तक ख़राब नहीं होगा। आप इसकी सब्ज़ी पकाइए, आप इसकी पकौड़ी बनाइए, आप किसी भी रेसिपी में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। फ्रीज़र में रख दीजिए तो ये बिल्कुल।